प्रिय विद्यार्थियों, फर्स्ट पेपर हमारा कंटिन्यू है, सामाजिक विचारक। तो समाजशास्त्रीय विचारों की श्रृंखला में कार्ल मार्क्स, इमाइल दुर्खिम और मैक्स वेबर की डिटेल स्टडी करने के उपरांत कुछ आधुनिक विचारकों के बारे में भी जानेंगे। ये हमारे पाठ्यक्रम में जुर्गेन Habermas, एंटोनियो ग्राम्स्की और कई दूसरे अन्य विचारक भी हमारे सिलेबस में हैं जो आधुनिक विचारक हैं। पहली जो विचारक थे वो फाउंडिंग फादर्स ऑफ सोशलॉजी की कैटेगरी में आते हैं और अब जो ये विचारक हैं ये आधुनिक समाजशास्त्रीय विचारक माने जाते हैं, जिनमें कुछ तो मार्क्सवादी विचारक हैं और कुछ गैर मार्क्सवादी विचारक हैं। कुछ समाजशास्त्र को विज्ञान मानने वाले विद्वान हैं और कुछ समाजशास्त्र को विज्ञान नहीं बल्कि एक अलग तरह का एक मानवीय पुट देने वाले जो विज्ञान मानते हैं। और उसके उपरांत जो हमारी अंतिम जो यूनिट आएगी उसमें भारतीय सामाजिक विचार आपके पाठ्यक्रम में है। तो इस मैक्स वेबर के बाद जो हमारे पाठ्यक्रम में अगला नाम है जुर्गेन Habermas. जुर्गेन Habermas का जन्म 18 जून उन्नीस सौ उनतीस को जर्मनी के डसलडॉर्फ राइन प्रांत के एक मध्यम परिवार में हुआ। आप एक विश्वविख्यात समाजशास्त्री और दार्शनिक हैं। उन्होंने समाजशास्त्र को ही प्रभावित नहीं किया, अपितु दर्शन शास्त्र, राजनीतिक विधिक विचारधारा, संचार संबंधी अध्ययन, विकास का मनोविज्ञान और अध्ययन शास्त्र को भी बहुत ज़्यादा अर्थपूर्ण रूप से प्रभावित किया है। तो एक तरह से Habermas जो है बहुमुखी प्रतिभा के धनी विद्वान है। Habermas का समाजशास्त्रीय योगदान अद्वितीय है।
विशेष रूप से आलोचनात्मक सिद्धांत की परंपरा के विचारक आप माने जाते हैं, यानी आप उनको क्रिटिकल थ्योरी ट्रेडिशन के थिंकर में रखेंगे। जर्मनी के विचारक हैं और अपनी रचनाओं में ये उन्होंने स्पष्ट किया है कि सभी सिद्धांतों में सहकारिता होती है। कोई भी संस्कृति मानव जाति के शोषण को सहन नहीं करती है और कोई भी धर्म भोले भाले लोगों की हत्या की अनुमति कभी देता नहीं है। उनके विचार है। मानव जाति के शोषण को सहन नहीं करती कोई भी कल्चर वर्ल्ड की, और कोई धर्म निर्दोष लोगों की हत्या की अनुमति देता नहीं, और कोई भी सभ्यता हिंसा और भय को स्वीकार नहीं करती है। वायलेंस की पक्षधर शायद कोई सभ्यता नहीं है वर्ल्ड में। Habermas ने एक नवीन मानवतावादी परंपरा को विकसित करने की कोशिश की है। मानवतावादी परंपरा, इसके विकास में उन्होंने हीगल और मार्क्स की रचनाओं को बहुत ज़्यादा महत्व दिया है, क्योंकि ये आप पढ़ चुके पहले मार्क्स जो हीगल से प्रभावित थे और सोशोलॉजी में बाद में अनेक विद्वान जो हैं वो मार्क्स से प्रभावित रहे। तो Habermas ने मार्क्स की रचनाओं को विशेष महत्व दिया। उन्होंने अपना स्वयं का आलोचनात्मक सिद्धांत का प्रारूप विकसित किया, एक मॉडल डेवलप किया Habermas ने, जिसको कहे Habermas मॉडल। Habermas ने अपना एक मॉडल डेवलप किया जिसमें पूंजीवादी समाजों के तात्कालिक विकासों का विशेष ध्यान रखा गया है। कार्ल मार्क्स की तरह Habermas भी तीन विभिन्न प्रकार के पूंजीवादी समाजों को ध्यान में रखते हैं। तीन प्रकार के पूंजीवादी समाजों को ध्यान में रखते हैं: उत्तर पूंजीवाद, संगठित पूंजीवाद और उत्तर पूंजीवाद। तीन प्रकार के पूंजीवाद हो गए: उदार पूंजीवाद, संगठित पूंजीवाद तथा उत्तर पूंजीवाद, post capitalism, organised capitalism, liberal capitalism. There are three forms of capitalism according to Habermas.
उनका भी मार्क्स की तरह यह मानना है कि प्रत्येक व्यवस्था में निहित विरोध के कारण विघटन और परिवर्तन आएँगे। आप चेतना और विचारों की भूमिका पर भी बहुत ज़्यादा बल देते हैं। जो चेतना और भूमिका जो है इस किस्म के परिवर्तन लेके आती है, क्योंकि चेतना के बिना परिवर्तन आते नहीं है। तो आप चेतना और विचारों की भूमिका, role of ideas, role of ideology, social change जो है वो चेतना से और रोल ऑफ़ आइडियोलॉजी से आते हैं। Habermas के अनुसार परिवर्तन उदारता से संगठित पूंजीवाद में हो गया है, ऑर्गेनाइज्ड कैपिटलिज्म। ऑटोमेटिक कॉमर्स यानी कि स्वचालित वाणिज्य, स्वचालित वाणिज्य के बाजार को धीरे धीरे राज्य की भूमिका के विस्तार ने ले लिया है, जो आर्थिकी और समाज के लगभग सभी क्षेत्रों में दखल देती है। आजकल का खाका खींचा संगठित पूंजीवाद का किस प्रकार से एक खाका प्रस्तुत करते हैं Habermas कि बाजार जो है, स्वचालित वाणिज्य के बाजार को धीरे धीरे क्या है, राज्य की भूमिका ने अपने गिरफ्त में लिया है, वो उसका विस्तार हो गया है। और जो दखल है राज्य का वो इकोनॉमिक्स और सोसाइटी यानी आर्थिकी और समाज के लगभग सभी क्षेत्रों में बढ़ता है। और आर्थिक चक्र को नियमित करना, रोजगार की गारंटी देना, समाज व्यवस्था के कार्य करना, ये जो रूप है, आर्थिक चक्र को नियमित करना, रेगुलाइज करना, रोजगार की गारंटी देना, समाज व्यवस्था के कार्य करना, ये जो आदि आदि कार्य हैं, इन रूपों में राज्य दखल दे रहा है। राज्य का इसके अंदर दखल बढ़ गया है। आर्थिक और राजनीतिक साहसिक कार्य के पुनः संयोग के लिए अब नवीन औपचारिक विधि की व्याख्या की जरूरत है। औपचारिक गणतंत्र की व्याख्या इस जरूरत को पूरा करने का प्रयास करती है, लेकिन निर्णय लेने की प्रक्रिया से सामाजिक सहभागिता की वृद्धि लोगों को व्यवस्था में व्याप्त विरोधों के प्रति जागरूक कर रही है। Habermas के विचार है आधुनिक राज्य के बारे में, वेलफेयर स्टेट की अवधारणा है उसके बारे में। निर्णय लेने की जो प्रक्रिया से सामाजिक सहभागिता की वृद्धि, लोगों को व्यवस्था में व्याप्त विरोधों के प्रति जागरूक कर रही है। ये जो चीज़ है, आर्थिक और राजनीतिक साहसिक कार्य के पुनः संयोग के लिए जो है, एक नवीन प्रकार की औपचारिक विधि की वो चर्चा करते हैं और एक नई प्रकार की जो औपचारिक विधि की आवश्यकता पर बल देते हैं और औपचारिक गणतंत्र की जो व्याख्या इस आवश्यकता को पूरा करने की कोशिश कर रही है। ये एक रिपब्लिक, फॉर्मल रिपब्लिक जो डेमोक्रेटिक सिस्टम में जो निर्णय लेने की जो प्रोसेस है, उससे सहभागिता की वृद्धि और लोगों को व्यवस्था में जो विरोध है उसके प्रति जागरूक करते हैं कि व्यवस्था का विरोध किया जाए। इसमें पूंजीवाद में संकट निरंतर बढ़ता है, क्योंकि पूंजीवाद के विरुद्ध जो है संकट जो है वो निरंतर बढ़ रहा है। पूंजीवाद के लिए कई चुनौतियाँ खड़ी हो रही हैं। Habermas ने बचपन में सेकंड वर्ल्ड वार यानी द्वितीय विश्व युद्ध और उसके परिणामों को देखा है। उन्होंने उच्च स्तरीय शिक्षा फ्रैंकफर्ट संस्थान से प्राप्त की थी और बाद में Habermas ने इस संस्थान की आलोचनात्मक सिद्धांत की परंपरा को आगे बढ़ाया, क्रिटिकल थ्योरी की ट्रेडिशन को आगे बढ़ाया और उनके विचारों और रचनाओं में इस संप्रदाय के प्रतिपादकों और आलोचनात्मक सिद्धांतवेताओं के प्रभावों को स्पष्ट रूप से देखा जा सकता है। कौन सी परंपरा? आलोचनात्मक सिद्धांत की परंपरा को। पुराने जो क्रिटिकल थ्योरिस्ट थे, आलोचनात्मक सिद्धांतवेता विद्वान, उनका प्रभाव Habermas पर स्पष्ट रूप से दिखता है। उन्होंने Max Weber, Durkheim, Mead, Parsons, Marx और नव मार्क्सवादियों तथा अन्य अनेक दार्शनिक मनोवैज्ञानिकों के नियमों की समीक्षा की और अपने संप्रेषणीय क्रिया के सिद्धांत को प्रतिपादित किया, जो Habermas का समाजशास्त्र के अंतर्गत प्रमुख सिद्धांत माना जाता है। उनकी अतुलनीय then है संप्रेषणीय क्रिया सिद्धांत। Habermas की प्रमुख रचनाएँ हैं तीन चार, जो उन्होंने, जो जाने जाते हैं कि ये पुस्तकें प्रसिद्ध पुस्तकें। The structural transformation of the public sphere, ये उन्नीस सौ बासठ में Habermas ने लिखी। दूसरी उनकी प्रसिद्ध पुस्तक है the future of human nature, उन्नीस सौ इकहत्तर में पब्लिश हुई। और तीसरी नॉलेज एंड ह्यूमन इंटरेस्ट, जो उन्नीस सौ इकहत्तर में पब्लिश हुई। और लेजिटिमेशन क्राइसिस, वैधता संकट, उन्नीस सौ छिहत्तर में पब्लिश हुई। ये उनकी प्रसिद्ध पुस्तकें हैं, प्रमुख पुस्तकें हैं। और उनके संप्रेषण क्रिया सिद्धांत के बारे में नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.